हेलो स्टूडेंट, आपका बहुत बहुत स्वागत है Vedashree Learning app में। स्टूडेंट, आज हम जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है आपका Surface Tension और इसी के साथ आपका है surface एनर्जी। हम इन दो के बारे में पढ़ेंगे। अब लेकिन मैं आपको बता दूं कि इसमें से जो क्वेश्चंस हैं वो सामान्यतः इनके जो आपके एप्लीकेशंस होते हैं, ठीक है, इनके जो आपके अनुप्रयोग हैं उन्हीं अनुप्रयोगों के ऊपर आपके जो हैं वो क्वेश्चन आपका जनरली आते हैं। जैसे पूछा जाता है कि हम बताएं कि जो जैसे पेड़ पौधों को आपका जड़ों से खाना मिलता है वो किस वजह से मिलता है, या फिर हम बात करें कि जो आपकी जल की बूंदें हैं वो आपकी एक गोलाकार आकार में क्यों हो जाती हैं, या जो कुछ आपके जो कीट पतंगे हैं, कीड़े मकोड़े हैं वो पानी पे कैसे तैर जाते हैं, लेकिन जब उसमें हम आपका ऑयल डाल देते हैं तो वो आपका उसमें मर जाते हैं। तो इस तरीके के कुछ एक जो क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पे आते हैं। तो आज के इस लेक्चर में पहले हम आपका थ्योरी पढ़ेंगे, जहाँ पे हम Surface Tension से रिलेटेड इसके कुछ कंसेप्ट हैं वो पढ़ेंगे। फिर बाद में हम इसी से रिलेटेड आपके जो हैं लगभग 10 से 15 एमसीक्यू हम यहाँ पे करेंगे। तो आप बड़े ध्यान से इसको पढ़िएगा क्योंकि आपने एमसीक्यू के आंसर खुद ही देने हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो हमारा Surface Tension है। What is surface tension? जो पृष्ठ तनाव है, सतह तनाव है, it is the property of any liquid. ये किसी भी फ्लूइड की, किसी भी द्रव की एक ऐसी प्रॉपर्टी है by virtue of which tries to minimize its free surface area. मतलब ये क्या करता है, ये एक ऐसी प्रॉपर्टी है, एक ऐसा विशेष गुण है जो कम से कम क्षेत्रफल घेरने का प्रयत्न करता है। क्या करता है, जो सबसे कम से कम आपका क्षेत्रफल घेरने का आपका क्या करता है, प्रयत्न करता है। अब जैसे मैंने आपसे अभी पूछा था कि वो आपकी इस तरीके से गोलाकार आपका क्यों हो जाती हैं, क्योंकि जो आपका गोला है, स्फीयर है, उसका जो surface एरिया है वो surface एरिया सबसे क्या होता है, कम होता है। इस वजह से जो पानी की बूंदें हैं या ओस की जो बूंदें हैं वो आपस में क्या हो जा रही है, वो आपका क्या बन जाती हैं, वो आपकी गोलाकार आकृति में आ जाती हैं, वो आपकी स्फीयर के शेप में आ जाती हैं। तो इस प्रॉपर्टी को जिसकी वजह से किसी द्रव में कम से कम क्षेत्रफल घेरने की प्रवृत्ति आती है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम आपका पृष्ठ तनाव बोलते हैं। अब अगर हम इसकी थ्योरेटिकल वैल्यू की बात करें या फॉर्मूले की अगर हम बात करें तो किसी भी पृष्ठ के, किसी भी सतह के इकाई लंबाई पर लगने वाले बल को, ठीक है, force acting per unit length, क्या है, force acting per unit length is known as surface tension. इस Surface Tension को हम किससे डिनोट करते हैं, इस Surface Tension को हम टी से डिनोट करते हैं। T is equal to F upon L. क्या होता है, T is equal to F upon L, मतलब फोर्स अपॉन लेंथ। किसी द्रव का आपका जो पृष्ठ तनाव वह बल है जो कि द्रव के मुक्त पृष्ठ पर, जो आपका surface है उस पर खींची गई एक काल्पनिक रेखा है, इमेजिनरी लाइन है, उसके एकांक की लंबाई पर जितना भी आपका जो बल लगता है, लंबवत जो काम करता है, उस बल को हम क्या बोलते हैं, उस बल को हम आपका Surface tension बोलते हैं। इसकी अगर हम यूनिट की बात करें तो इसकी यूनिट क्या आ जाएगी, न्यूटन पर मीटर इसकी यूनिट आ जाएगी। अगर हम इसके डायमेंशन की बात करें तो डायमेंशन आपकी M L T minus two divided by ये मीटर एल आ जाएगा, तो एल से एल कट जाएगा, तो कितना आ जाएगा एम टी माइनस टू, ये इसकी क्या आ जाएगी, ये इसकी डायमेंशन आ जाएगी। ये किस प्रकार की क्वांटिटी है, ये एक आपकी स्केलर क्वांटिटी है। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब इसको अगर थोड़ा सा हम फिगर के फॉर्म में देखना चाहें तो होगा क्या, एक आपका द्रव है, ठीक है, एक आपका इस तरीके का लिक्विड है, ये उसका surface है, उस पर आपने कोई भी एक इमेजिनरी लाइन खींची है, ठीक है, उस इमेजिनरी लाइन के जो परपेंडिकुलर आपके फोर्स लगेंगे पर यूनिट लेंथ में, तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं आपका पृष्ठ तनाव। आपके समझ में आ गया होगा। एक छोटे छोटे यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, किस प्रकार की क्वांटिटी है, इसकी क्या यूनिट है, क्या फॉर्मूला आपका यहाँ पे होता है। अब ये जो पीछे है ये काम कैसे करता है, उसका जो आंसर है वो है आपका कोहेसिव फोर्स, ससंजक बल। अभी हम इसको और डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। अब होता क्या है, या अगर हम बात करें जो surface एनर्जी की है, हम बात करते हैं surface एनर्जी की, यानी जो पृष्ठ ऊर्जा है, हम पृष्ठ ऊर्जा की हम बात करते हैं। यहीं से आपको वो कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो जाएगा। फिर हम जो आपका कोहेसिव फोर्स है या एडहेसिव फोर्स है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो आप ये जो यहाँ पे फिगर देख रहे हैं, ये किसी भी द्रव के अंदर का जो पार्टिकल है उसका यहाँ पे आपको फिगर शो किया गया है। यहाँ पर जो आपका बल लगा हुआ है वो आपका बल जो है वो चारों दिशाओं में लग रहा है, यानी जो नेट फोर्स की वैल्यू है वो नेट फोर्स की वैल्यू आपकी कितनी है, नेट फोर्स की वैल्यू आपकी जीरो है, ठीक है, ये आपका नेट हो गया। बट जो सबसे टॉप वाले हैं, ठीक है, ये सबसे टॉप लेयर में जो आपका मुक्त पृष्ठ है, जो फ्री surface एरिया यहाँ पे है, इस पर आप देखिएगा जो आपका बल लग रहा है वो ऊपर की साइड से कोई भी बल नहीं है, क्योंकि वहां पे तो कोई भी द्रव का आपका है ही नहीं। तो यहाँ पर इसके एक्स्ट्रा, ठीक है, इस बल के जो हमको इनके बीच आकर्षण बल लग रहा है, इनको कुछ एक्स्ट्रा काम करना पड़ता है। वही एक्स्ट्रा काम जो है, एक्स्ट्रा वर्क जो है, वो किसके रूप में आपका स्थापित हो जाता है, वो आपका जो है पृष्ठ ऊर्जा के रूप में यहाँ पर क्या होता है, पृष्ठ ऊर्जा के रूप में आपका एकत्रित हो जाता है। दोबारा मैं आपको समझाता हूँ। एक आपका इस तरीके का वेसल आप ले लीजिएगा, उसमें नीचे के अगर आप जो देखेंगे उस पिंड पर, उस कण पर आपके चारों तरफ से बल लग रहा होगा, ये आपके अंदर का केस है। लेकिन जो टॉप मोस्ट वाले हैं उनके ऊपर साइड तो आपका खाली है, ऊपर साइड तो आपका एयर है, लेकिन वहां पर जो आपका फोर्स लग रहा होगा वो सारा का सारा फोर्स आपका किधर को लग रहा होगा, सारा का सारा फोर्स आपका नीचे की तरफ को लग रहा होगा। वो अट्रैक्शन फोर्स है, वो एडहेसिव फोर्स है जो ये लगा रहे हैं, ठीक है।
तो अपनी स्थिति बनाने के लिए उनको कुछ ना कुछ जो है वो एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ता है, एक्स्ट्रा एनर्जी रखनी पड़ती है। उसी एनर्जी को हम क्या बोलते हैं, उसी एनर्जी को हम आपका पृष्ठ ऊर्जा, सरफेस एनर्जी बोलते हैं। ओके, अब यहाँ पर हम दो प्रकार के जो ये बल हैं, ठीक है, जिसकी वजह से वो वहाँ पे टिका हुआ है, इसको हम बोलते हैं कोहेसिव फोर्स। यह एक आणविक फिनोमिना है जो किसकी वजह से है, वो कोहेसिव फोर्स की वजह से है, ससंजक बल की तरफ से है। दो तरीके के आपके फोर्स होते हैं, एक होता है आपका ससंजक बल, एक होता है आपका आसंजक बल। ससंजक बल मतलब का होता है कोहेसिव फोर्स, आसंजक बल मतलब होता है एडेसिव फोर्स। अब ससंजक मतलब एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच लगने वाले बल को हम क्या बोलते हैं, कोहेसिव फोर्स बोलते हैं। और भिन्न भिन्न पदार्थ के अणुओं के बीच लगने वाले जो बल को हम क्या बोलते हैं, एडेसिव फोर्स बोलते हैं। जैसे यहाँ पे, यहाँ पर भी आपका वाटर मॉलिक्यूल है, नीचे भी आपका वाटर मॉलिक्यूल है, तो ये आपके एक ही उसके हैं। तो यहाँ पे कौन सा लगा, यहाँ पर आपका ससंजक बल लगा। ओके, लेकिन अगर हम बात करें कि जो आपका आसंजक बल है, जैसे आसंजक बल की हम बात करें जो हमारा होता है, हम बोलेंगे उसको क्या, वेल्डिंग। वेल्डिंग जो है वो आपका आसंजक बल है, वो एडेसिव फोर्स वाला आपका आता है, ठीक है। या जैसे लकड़ी से हम जो ग्लू, ये हम ग्लू वगैरह से चिपकाते हैं, वो आपका कौन सा फोर्स लगता है वहाँ पे, वो एडेसिव फोर्स लगता है। फेविकॉल वगैरह जो है, ठीक है, वो सब आपके एडेसिव फोर्स पे आपके काम करते हैं। अब यहाँ पे मैंने तीन आपको ये एग्जाम्पल दिए हैं, इस एग्जाम्पल से आप मुझे बताओ कि दो धातुओं को सोल्डर धातु की सहायता से जोड़ना, ये कौन सा फोर्स है, एडेसिव फोर्स है कि कोहेसिव फोर्स है। फिर आपका जल से भीगी हुई दो प्लेटों को अलग अलग करने से, अलग अलग करने में काफ़ी बल लगाना पड़ता है। जैसे आपने थालियां धोई, ठीक है, दो प्लेट धोई, उसमें अगर बीच में पानी लगा हुआ है, पानी है, तो उसको आपको अलग अलग करने में थोड़ा सा आपका क्या लगाना पड़ता है, एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ता है। वो कौन सा फोर्स के अगेंस्ट आपको करना पड़ता है। या ब्लैक बोर्ड पे जो आप चौक से लिख रहे हैं वो किस तरीके का है। तो आंसर इन दोनों में से ही है, आपका कोहेसिव फोर्स होगा या फिर आपका आसंजक बल होगा। कोहेसिव फोर्स क्या होता है, जब आपका एक ही मटेरियल हो, ठीक है, जब आपके अलग अलग मटेरियल हो तो वहां पे आपका एडेसिव फोर्स लगता है। तो आप इनको बिल्कुल एक बार देख के आप नोट करें, कॉपी में लिख लें। दो धातुओं को सोल्डर धातु की सहायता से जोड़ना, ये कौन सा आपका फोर्स है। जल से भीगी हुई दो प्लेटों को अलग अलग करने के लिए काफी बल लगाना पड़ता है, इसमें कौन सा फोर्स है। फिर ब्लैक बोर्ड पर जो चौक से लिखना है ये आपका किस तरीके का है। चलिए, मुझे आशा है कि आपने लिख लिया होगा। अब हम चलते हैं, देखिए जो पहला आपका दो धातुएं हैं वो आपका वहां पे कौन सा है, वहां पे आपका एडहेसिव फोर्स है, आसंजक बल है। जल से भीगी हुई दो प्लेटों को भी, जो जल के बीच में आपके जल के मॉलिक्यूल्स के बीच में जो फोर्स लगता है वो आपका क्या है, वो आपका कोहेसिव फोर्स है। ब्लैक बोर्ड आपका अलग है, चौक आपकी अलग है, तो कौन सा फोर्स है यहाँ पे, आसंजक बल है। तो इसने भी आपके एक दो क्वेश्चन छोटे छोटे जो हैं वो आपका बन के आ सकते हैं, क्योंकि यही जो आपका कोहेसिव फोर्स है यही किसका आपका कारण है, ये किसका कॉज है, ये आपका जो पृष्ठ तनाव है, सतही तनाव जो है फ्लूइड्स में, Surface Tension में, वहां पर ये आपका काम आता है ससंजक बल, कोहेसिव फोर्स, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। फिर ये मैंने आपको पृष्ठ ऊर्जा मैंने आपको बता ही दी कि किसी द्रव के खुले पृष्ठ के प्रति एकांक क्षेत्रफल की जो ऊर्जा होती है, energy per unit area of open surface of liquid, क्या होती है आपका पृष्ठ ऊर्जा होती है। यह ऊर्जा पृष्ठ तनाव से क्या होती है, अधिक होती है। इसकी वर्किंग जो है वो वर्किंग मैंने आपको यहाँ पे बता दी है, ठीक है। अब हम चलते हैं अपना आगे कि work done in expanding the free surface of a liquid, ठीक है। किसी भी एक जो लिक्विड है, ठीक है, उसकी फ्री surface में जब आप एक्सपेंड करोगे तो आपको टोटल कितना वर्क डन आपको करना पड़ता है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम वर्क डन का फॉर्मूला लिख लेते हैं। वर्क डन कितना होगा, एफ इंटू डिस्प्लेसमेंट। अच्छा, सबसे पहले मैं आपको एक फिगर बना दूं, ठीक है। ये इस तरीके का आपका एक वेसल मान के चलो, ये पहले आपका था यहाँ पे, ठीक है, आपने इसको एक्सपेंड करके यहाँ पे पहुंचा दिया, मतलब आपने डिस्प्लेसमेंट कितना दे दिया इसको, एक्स, ठीक है। क्या फोर्स लगाया आपने, इधर को लगाया फोर्स एफ, तो वर्क डन कितना हो गया, work done is equal to F into delta X हो गया, ठीक है। ये लेंथ कितनी है, एल, एल इस तरफ से भी लगेगा, एल आपका इस तरफ से भी लगेगा, तो फोर्स इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, टी अपॉन टू एल, क्योंकि दोनों तरफ से लग रहा है, ठीक है। तो यहां से आपका नहीं, ये नहीं है, T is equal to F upon two L होता है, ठीक है। T is equal to F upon two L हो गया, तो यहां से F की वैल्यू कितनी आ गई, F की वैल्यू आ गई T इंटू टू एल, ये आपकी इक्वेशन नंबर वन आ गई। इस, <clears throat> इसको आप कहां पे फिट कर दें, इसको आप यहां पे फिट कर देंगे। कहां पर फिट कर देंगे, इसको आप यहां पे फिट कर देंगे, तो W is equal to T two L into X, ये इसका क्या बन जाएगा, ये इसका आपका एरिया बन जाएगा। तो यहां पर अगर हम फाइनली आपको डेरिवेशन वगैरह याद करने की जरूरत नहीं है, आपको जो फॉर्मूला है वो इस तरीके से याद करना है, work done is equal to T into delta A, जो आपका द्रव की जो मुक्त सतह के विस्तार में जो किया गया कार्य होता है वो आपका कितना होता है, W is equal to T into delta A, where T is equal to पृष्ठ तनाव, डेल्टा ए जो है वो उसके एरिया में जो मुक्त पृष्ठ है उसके एरिया में क्षेत्रफल में जो नेट वृद्धि है वो यहाँ से आपका बन के आता है। यही जो वर्क डन है, यही वर्क डन किसके फॉर्म में आपका एकत्रित हो जाता है, यही वर्क डन आपका स्थितिज ऊर्जा जो है, ठीक है, स्थितिज ऊर्जा के फॉर्म में आपका कन्वर्ट हो जाता है, delta U is equal to T into delta A, ठीक है। ये किसमें आपका कन्वर्ट हो जाता है, स्थितिज ऊर्जा में आपका कन्वर्ट हो जाता है। ओके, अब यहां पर मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन देता हूं, ठीक है। एक आपका सोप का आपका बुलबुला है, ठीक है, उसमें आपने जो उसका डायामीटर है।
वो डायमीटर आपका दो सेंटीमीटर से पाँच सेंटीमीटर तक आपका बढ़ गया है। कितना? दो सेंटीमीटर से लेके पाँच सेंटीमीटर तक आपका बढ़ गया है। आपको वर्क डन बताना है जब आपको जो T है वो T की वैल्यू आपको दे रखी है three into ten to the power minus two newton per metre. ठीक है, ये क्वेश्चन आप करेंगे। आप वीडियो को पॉज करना चाहो तो आप पॉज कर लो, नहीं तो साइड में लिख लो। मैं अभी वीडियो के लास्ट में आपको ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। दोबारा से, एक आपका साबुन का जो है वो बुलबुला है, उसका जो डायमीटर है वो दो सेंटीमीटर से बढ़ के पाँच सेंटीमीटर कर दिया गया है। तो नेट वर्क डन कितना होगा जब साबुन के जो घोल का आपका पृष्ठ तनाव है वो टी कितना है, three into ten to the power minus two newton per metre. ये आपको यहाँ पे जो टर्म है वो टर्म आपको यहाँ पे बनाना है, आंसर आपको बताना है। चलिए ठीक है, आप लोगों की समझ में आ गया होगा जो आपका पृष्ठ तनाव है या जो पृष्ठ ऊर्जा है। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि ये किस किस पे आपका जो है वो डिपेंड करता है। तो जो Surface Tension है ये किस पे डिपेंड करता है, ये लिक्विड के नेचर पे डिपेंड करता है। किस पे डिपेंड करता है? लिक्विड के नेचर पे डिपेंड करता है। And independent of the surface area of film और लेंथ ऑफ लाइन। यह केवल जो है वो द्रव की प्रकृति पर आपका निर्भर करता है और उसके पृष्ठीय क्षेत्रफल या जो आपका लंबाई है उससे ये आपका क्या होता है, इंडिपेंडेंट आपका होता है। अब Surface Tension में क्या होता है, जब आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे, ये भी याद रखेंगे, कभी-कभार इससे भी क्वेश्चन आपका बन के आ जाता है। Surface Tension यानी जो आपका पृष्ठ तनाव है, ठीक है, जब आप तापमान में वृद्धि करेंगे, तापमान में वृद्धि होगी तो पृष्ठ तनाव आपका घट जाता है। क्या होता है? पृष्ठ तनाव आपका घट जाता है। याद करेंगे, increasing temperature will decrease the surface tension. आगे चलते हैं, अगर हाई सॉल्यूबल इंप्योरिटी उसमें डिसॉल्व हो जाती है तो Surface Tension क्या हो जाता है, Surface Tension आपका बढ़ जाता है। इंप्योरिटी मिलाने से किसी भी द्रव का जो Surface Tension है वो Surface Tension आपका क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। ऐसे छोटे-छोटे जो पॉइंट्स हैं उनको आप लिख लीजिए, आपके जो MCQ है उस MCQ में आपके ये काम आएंगे। High soluble impurity salt dissolve in water, surface tension of water increases. जब इंप्योरिटी आपकी उसमें मिल जाती है तो वो आपका क्या होता है, उसका ये बढ़ जाएगा। ओके, अब इसके कुछ एप्लीकेशंस हैं, ठीक है। यहाँ से आपके देखो पहले भी जो आपके ये दो हैं इनसे भी आपके क्वेश्चन बन के आते हैं, फिर यहाँ से तो आपके क्वेश्चन बन बन के ही आते हैं, ठीक है। कि जो छोटी आपकी द्रव की बूंदें हैं वो आपकी क्या होती हैं, वो आपकी गोलाकार हो जाती हैं। वो आपकी क्या होती हैं, वो आपकी गोलाकार होती हैं। क्यों? क्योंकि स्पेयर जो है उसका जो आपका क्षेत्रफल है, पृष्ठ क्षेत्रफल है, वो आपका क्या होता है, वो आपका मिनिमम होता है, ठीक है। वो आपका क्या होगा, मिनिमम। इसलिए जो ड्रॉपलेट्स हैं वो आपकी गोलाकार होती हैं।
मैंने आपको शुरू में बताया था जो कुछ इंसेक्ट्स हैं, कुछ जो आपके मच्छर हैं, ठीक है, मच्छरों के जो लार्वा हैं वो पानी पर क्या करते रहते हैं, पानी पर आपका तैरते रहते हैं, जहां पर आपका पृष्ठ तनाव की वैल्यू हाई है। लेकिन जैसे ही आप वहां पे इम्प्योरिटी मिला देते हैं तो उसका पृष्ठ तनाव फिर आपका जो है वो आपका चेंज हो गया, और उसके बाद जो है वहां पर तेल मिलाने से वहां पर जो उसकी वैल्यू है वो आपका क्या है, मतलब वहां पर फिर वो उसके बाद तैर नहीं सकते। तो आपको दो ये एग्जाम्पल यहाँ पे याद करने हैं। फिर साबुन, डिटर्जेंट आदि जो हैं वो जल का पृष्ठ तनाव क्या कर देते हैं, जल का पृष्ठ तनाव आपका कम कर देते हैं, जिससे वो मैल में गहराई तक चले जाते हैं। इससे कपड़ा क्या है, कपड़ा और ज़्यादा साफ होता है। ये भी आपको पॉइंट यहाँ पे याद करना है। फिर आता है कि जो दाढ़ी बनाने वाला ब्रश है, ठीक है, उसको जब आप पानी में डालेंगे तो उसके जो सारे हैं वो आपके चिपक जाते हैं। या जैसे जो लेडीज़ हैं, लेडीज़ के बाल अगर बाल धो रहे हैं, या कोई भी लेडीज़ ही नहीं, बाल जो है अगर बाल धोए गए हैं, पानी में भिगाए गए हैं, तो उनके जो बाल हैं वो बाल आपस में क्या हो जाते हैं, बाल आपस में चिपक जाते हैं। जैसे यहाँ पर आपके ब्रश के जो आपके तंतु हैं, ब्रश हेयर जो हैं वो आपके चिपक जाते हैं। फिर जो छोटी सुई है, बहुत ही आपकी जो उसका आपका भार हो कम हो, तो छोटी सुई जो है वो द्रव के तल पे क्या करती रहती है, द्रव के तल पे आपका तैरती रहती है। ये कुछ एक जो एग्जाम्पल है, इन्हीं से आपके जो क्वेश्चंस हैं वो क्वेश्चंस आपके बन के आते हैं। अब यहीं से हम थोड़ा सा और आगे चलते हैं। एक छोटा सा पॉइंट और है जिसको हम बोलते हैं स्पर्श कोण, स्पर्श एंगल, एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट। अब यहां पर आप देख रहे हैं एक आपका कैपिलरी ट्यूब जो है, ठीक है, तो इसमें स्पर्श कोण आपका किसको कहते हैं, यहाँ पे देखा होगा आपने कुछ जगहों पे, कुछ जगहों पे तो आपका इस तरीके से बना हुआ आता है, जैसे एक ट्यूब है माना, कुछ तरीके पे ऐसा बन के आता है, कुछ जगहों पे आपका ऐसे बन के आता है। तो ऐसा क्यों होता है भाई? वो इसी एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट की वजह से आपका होता है, ठीक है। एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट क्या है? The angle at which a liquid interface meets solid surface, मतलब द्रव या ठोस के किसी स्पर्श बिंदु से द्रव के पृष्ठ पर खींची गई स्पर्श रेखा तथा जो ठोस का द्रव है उसके बीच जो खींची गई स्पर्श रेखा के बीच बने कोण को उसका क्या बोलते हैं, स्पर्श कोण बोलते हैं। एग्जाम्पल सॉरी फिगर से हम यहाँ पे समझते हैं। यहाँ पर आप देखिएगा ये जो आपका इस तरीके का है, ठीक है, इसका एक तो आपका जो कांटेक्ट है वो इस तरीके का लग रहा है नीचे को, और यहाँ पर जो ये surface है ऊपर वाली, ये जो surface है यहाँ पर इसके टेंजेंट हमने एक खींचा तो ये टेंजेंट जो आपका एंगल बना रहा है वो आपका एंगल क्या कहलाता है, वो आपका एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट कहलाता है। जैसे हम दूसरे एग्जाम्पल दूसरे फिगर से हम समझें, यहाँ पर आप देखें इसका जो यहाँ पे टेंजेंट है वो आपका नीचे को इस तरीके से बन जाएगा, तो वो एंगल आपका क्या आ गया, वो एंगल ये आ गया। लेकिन यहाँ पर के केस में देखिएगा ये जो आपका बाहर की तरफ को आपका निकला हुआ है तो ये इस तरीके का आपका बन जाएगा, और ये यहाँ से लेके जो ये पूरा एंगल है तो ये पूरा एंगल भी आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पर जो है ध्यान आप देंगे, आप नोट करेंगे, जो भी आपके द्रव किसी भी पदार्थ को भिगा देते हैं, वेट कर देते हैं, उनका जो एंगल होता है वो एंगल आपका कौन सा होता है, वो एंगल आपका न्यून कोण यानी एक्यूट एंगल होता है। कौन सा एंगल होता है, वो आपका एक्यूट एंगल होता है। जैसे वाटर है, ठीक है, वाटर जो है वो किसी उसको आपका क्या करता है, किसी भी पदार्थ को आपका भिगा देता है, तो वहां पर जो आपका उसका स्पर्श कोण है, एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट है, वो एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट आपका क्या हो जाएगा, वो एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट आपका न्यून कोण हो जाएगा, एक्यूट एंगल हो जाएगा। बट जो आपके द्रव ठोसों को नहीं भिगोते हैं, जो लिक्विड आपके सॉलिड्स को नहीं वेट करते हैं, उनका जो एंगल होता है वो आपका कौन सा होता है, वो अधिक एंगल होता है, ऑब्ट्यूस एंगल होता है। कौन सा एंगल होता है, अधिक कोण बोलते हैं, 90 डिग्री से जो आपका अधिक वाला है। जैसे अब यहाँ पर देखेंगे, ये क्लीन ग्लास surface है, ठीक है, एक आपका ये है, इसके ऊपर आपका जो रखा हुआ है, तो यहाँ पर आपका कौन सा कोण बना, ये न्यून कोण बना। ये जो आपका वैक्स ग्लास है, मतलब उसमें तो आपका कोई भी नहीं लगना है, वो भिगा ही नहीं पाएगा, क्योंकि उसमें आपने क्या लगाया हुआ है, वैक्स लगाया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर जो एंगल है वो क्या है, ग्रेटर देन 90। यहाँ पर एंगल क्या है, यहाँ पर लेस देन 90 है। यहाँ पर से आप जो दो छोटे आप टर्म आपको और याद करने हैं, वो आपको याद करने हैं। जो वाटर के लिए आपका जो एंगल है वो आपका कितना है, वो आपका 8 डिग्री है, जबकि जो आपका पारा है, मरकरी जो है, मरकरी के लिए आपका कितना है, 135। वाटर और जो आपका ग्लास है उसके बीच का एंगल कितना है, 8 डिग्री। मरकरी और जो आपका ग्लास है, ग्लास उसके बीच का एंगल कितना है, उसके बीच का एंगल आपका 135 डिग्री है। ओके, ये आप याद रखेंगे। फिर एक छोटा सा टर्म और आता है, वो आता है आपका कैपिलैरिटी। क्या आता है, कैपिलैरिटी। कैपिलैरिटी क्या होता है, एक छोटी सी आपकी ट्यूब होती है, बहुत ही आपका जो उसका क्षेत्रफल है, ठीक है, वो आपका बहुत कम होता है, क्रॉस सेक्शनल एरिया जिसको हम बोलेंगे, बिल्कुल पतली सी आपकी होती है। तो इसमें द्रव के ऊपर चढ़ने या जो नीचे उतरने की घटना है, यानी the rise and fall, rise और fall of a fluid in the capillary tube is known as capillarity. दोबारा से, the rise और fall of fluid in the capillary tube, किसी भी केस नली में, कैपिलरी ट्यूब में द्रव के ऊपर चढ़ने या नीचे उतरने की जो आपकी घटना होती है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम कैपिलरिटी केशिकात्व बोलते हैं। इसके भी आपके एग्जाम्पल्स आते हैं, बट उससे पहले जो ये हाइट है, इस हाइट का फॉर्मूला आपका क्या होता है, two T cos theta upon R rho g. क्या होता है, two T cos theta upon R rho g, where T is equal to, हमने पढ़ा हुआ है पृष्ठ तनाव।
थीटा हमने क्या पढ़ा हुआ है, एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट जो आपका स्पर्श कोण है। आर आपका क्या बन जाएगा, यहाँ से रेडियस बन के आ जाएगा। रो क्या बन के आ जाएगा, रो आपका डेंसिटी है, वो डेंसिटी आपका बन के आ जाएगा, ठीक है। जी हम सभी को पता है, जी आपका एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, तो ये आपको यहाँ पे याद करना है टू टी। कभी कभार यहाँ से ना आपको जो कंपेयर करने वाले क्वेश्चन है वो आपके बन के आते हैं, two T cos theta upon R rho G, ठीक है जी। आगे चलते हैं, कुछ एक एग्जाम्पल्स इसके भी हैं, इन एग्जाम्पल से भी आपके क्वेश्चन बन के आते हैं कि जैसे जो आपका आप दिया जलाते होंगे या लैंप आप जलाते होंगे तो उसमें जो तेल है वो कैसे पहुंच जाता है, तो जो आप, आप वहाँ पे रुई लगाते हैं, जो बत्ती लगाते हैं, उसमें जो है वो तेल ऊपर चढ़ता रहता है, यहाँ पर टिप पे आपका चढ़ता रहता है, किस वजह से, इस कैपिलरी एक्शन की वजह से, इस कैपिलरिटी एक्शन की वजह से, केशिकात्व की वजह से, ठीक है। तौलिया आपका गीला हो जाता है, उसमें छिद्रों में भर जाता है, वो कैपिलरी की वजह से है। जो पेड़ पौधों में जड़ से खाना ऊपर तक पहुंचता है, खाना हो या पानी हो, वो किसकी वजह से, वो आपका कैपिलरिटी की वजह से। जो आपका ब्लॉटिंग पेपर स्याही को आपका सोख लेता है, वो आपका कैपिलरिटी की वजह से। जो खेतों में जुताई वगैरह होती है, वो होता है कि जो कैपिलरी आपके बन जाएंगे मिट्टी में, वो आपके क्या हो जाए, समाप्त हो जाए, ताकि पानी जो है वो ऊपर को ना आ सके। इसकी वजह से आपका खेतों में जो है वो खेतों में आपका जुताई होती है। तो ये आपका जो है इस तरीके से कुछ एक जो बेसिक पॉइंट्स हैं वो आपको याद करने हैं। उसके बाद हम जो यहाँ पर आपके एमसीक्यू हैं, इन एमसीक्यू में चलेंगे, लेकिन उस एमसीक्यू को करने से पहले जो हमारे पास यहाँ पे एक क्वेश्चन था, वो क्वेश्चन मैंने आपको बताया था। वो क्वेश्चन आपका ये था कि आपको डायमीटर इतना दिया गया है, ठीक है, और उसके बाद आपको जो वर्क डन निकालना है तो आपके पास फॉर्मूला क्या होता है, वर्क डन होता है W is equal to T into delta A, ठीक है, T into four pi R square, कितना होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. यहाँ से जो है, यहाँ से आप इसका जो आंसर है वो आंसर आप लोग निकाल लेंगे तो आपका डायरेक्ट जो है वो आपका बन के आ जाएगा, ठीक है जी। अब आर स्क्वायर में से आप फाइनल में से आप इस इनिशियल को क्या करेंगे, इनिशियल को आप माइनस कर देंगे, आपका जो आंसर है वो आंसर जो है वो आंसर आपका बन के आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं जो हमारे यहाँ पे कुछ एमसीक्यू हैं, उन एमसीक्यू को हम यहाँ पे कर लेते हैं। आप इसको अगर आपने रिवाइज करना है तो आप एक बार रिवाइज कर लीजिए, फिर हम यहाँ पे लगभग 10 से 15 जो एमसीक्यू हैं वो एमसीक्यू हम कर लेते हैं, ठीक है। Dancing of small pieces of camphor on the surface of water is due to, पानी की सतह पर कपूर के छोटे टुकड़ों का उछलना जो आपका किस कारण होता है, जब हम इम्प्योरिटी वगैरह मिला देते हैं जो Surface Tension है वो आपकी हो जा चेंज हो जाती है, तो इस वजह से जो आपका ये है जो Surface Tension की वजह से जो कपूर की सतह पर पानी सॉरी पानी की सतह पर जो कपूर के छोटे टुकड़े हैं वो आपके उछलते रहते हैं। फिर अगला, एक केशिका नली में तरल की वृद्धि किस कारण होती है? The rise of liquid in capillary tube is due to surface tension. किसकी वजह से? Surface tension की वजह से। ओके, किसकी वजह से? Surface tension की वजह से। एच का फॉर्मूला क्या होता है? Two T cos theta upon R rho g. ठीक है, two T cos theta upon R rho g, where R is equal to radius, rho is equal to density, theta is equal to जो है वो संपर्क एंगल आपका जो बन के आएगा। ओके, अगला क्वेश्चन, किसी भी किस प्रकार के तरल पदार्थ का पृष्ठीय तनाव शून्य होता है? Okay, which type of fluids have zero surface tension? Which type of fluids have zero surface tension? तो जो एक आपका आइडियल लिक्विड फोर्स है, आइडियल लिक्विड है, आइडियल फ्लूइड्स जो हैं, आदर्श तरल पदार्थ जो हैं, उनका जो आपका पृष्ठीय तनाव है वो पृष्ठीय तनाव आपका क्या होता है? शून्य होता है। अगला question, rain drops are spherical, सबसे कम से कम आपका वो एरिया घेरेंगी किसकी वजह से? Surface tension की वजह से। Surface tension में किस तरीके के आपके फोर्सेस लगते हैं? एडेसिव फोर्स लगता है कि कोहेसिव फोर्स लगता है, ये आप लोगों को बताना है। और ये क्या करेंगे, ये आपका मिनिमम एरिया जो है वो मिनिमम एरिया घेरते हैं। टी इज इक्वल टू कितना होता है? टी इज इक्वल टू होता है एफ अपॉन एल। आंसर है पृष्ठीय तनाव बल। अगला क्वेश्चन, हर बार इसका आंसर तो अभी आपको पता ही है, इसी चैप्टर से पढ़ रहे हैं तो आंसर आपका एक ही आना है। तो आंसर है आपका क्या? पृष्ठीय तनाव। क्या है? Surface tension. आगे चलते हैं। If the surface of liquid is plane then the angle of contact, okay, water पे जो आपका बनेगा ये है, जैसे प्लेन surface है तो वो एंगल आपका कितना है, देखो यहाँ पे यही, इधर पे यही, ठीक है। तो जो एंगल है वो एंगल आपका कितना बन के आएगा, वो एंगल आपका जीरो डिग्री बन के आएगा। कितना बन के आएगा? वो एंगल आपका जो है वो एंगल आपका जीरो डिग्री बन के आएगा। कंटेनर की दीवारों के साथ तरल का जो संपर्क कोण है वो आपका जीरो है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवंथ, क्रांतिक तापमान पर यानी क्रिटिकल टेम्परेचर पर जो Surface Tension है वो Surface Tension आपका कितना होता है? क्रांतिक तापमान पर जो Surface Tension है वो Surface Tension आपका जीरो होता है। कितना होगा? जीरो। आगे question number eighth, the surface of water in contact with the glass wall is, कांच की दीवार के संपर्क में पानी की सतह है। कांच की दीवार के संपर्क में पानी की जो आपकी सतह है वह आपकी क्या है, बताएँ, वह आपकी क्या है? वो आपकी कॉनकेव नेचर की है। अभी हमने देखा था पानी जो है वो इस तरीके से रहता है जो, लेकिन जो आपका मरकरी है वो उल्टा रहता है। तो यहाँ पे जो ये बना ये आपका किस नेचर का है? ये आपका कॉनकेव का है, ठीक है, अवतल आपका है। फिर अगला question, when a soap bubble is charged, जब साबुन के बुलबुले को आवेशित किया जाता है।
तो वो क्या होता है, तो वो आपका बढ़ जाता है। क्या हो जाता है, वो आपका बढ़ जाता है, it expands. Question number 10, if common salt is dissolve in water then the surface tension of salt water. ठीक है, जब उसमें आप सॉल्ट वाटर मिला देते हैं तो जो आपका ये है वो क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। जो आपका पृष्ठ तनाव है वो पृष्ठ तनाव आपका क्या हो जाएगा, पृष्ठ तनाव आपका इंक्रीज हो जाएगा। यदि जो आपका सॉल्ट है, कॉमन सॉल्ट है, उसको पानी में घोल दिया जाए तो वो आपका बढ़ जाता है। यूनिट ऑफ Surface Tension आपको मात्रक बताना है, लेकिन अभी तो हमने ये पढ़ा ही नहीं, ये कहाँ से आ गई? ये आपका कौन सा पद्धति है, सीजीएस है, T is equal to F upon L, यानी डाइन अपॉन सेंटीमीटर। कौन सा है, डाइन अपॉन सेंटीमीटर। ठीक है जी, ऑप्शन नंबर ए। फिर चलते हैं question number twelfth. Question number twelfth क्या कहता है, surface tension of water can be reduced. किस तरीके से आपका कम किया जा सकता है? मैंने आपको बताया कि जो आप है उसमें आप क्या करेंगे, डिटर्जेंट आप मिला दें। क्या करेंगे, डिटर्जेंट जब हम मिला देंगे वो आपका क्या हो जाएगा, वो आपका वहाँ पे जो पृष्ठीय तनाव है उसको हम कम कर देंगे। जबकि इससे क्या हो जाता है, इससे आपका इंक्रीज हो जाता है। इससे भी क्या हो जाता है, टेम्परेचर जब डिक्रीज होगा तो ये भी आपका पृष्ठ तनाव इंक्रीज हो जाएगा। लेकिन डिटर्जेंट मिलाने से पृष्ठ तनाव आपका क्या है, पृष्ठ तनाव आपका कम हो जाता है। Question number thirteen, surface tension of a liquid, surface tension of a liquid, okay, increases with increase in temperature नहीं, इसका है option number D, decreases with increase in temperature. तापमान में वृद्धि के साथ क्या है, तापमान में वृद्धि के साथ घटता है। Question number fourteen, water rises in fibre plants. जो आपके पेड़ पौधे फाइबर हैं, प्लांट हैं, उनमें आपका जो पानी है वो किस वजह से चढ़ता है, वो केशिकात्व की वजह से चढ़ता है। किसकी वजह से चढ़ता है, वो आपका केशिकात्व की वजह से क्या है, उसकी वजह से वो चढ़ता है। अगला question, question number fifteenth, surface tension is due to, किस वजह से, कोहेसिव आणविक बल, ससंजक आपका आणविक बल, cohesive molecular force, option number 1। दो तरीके के आपके हमने शुरू में पढ़े थे, एक हमने कोहेसिव पढ़ा जहां पर आपका सेम मटेरियल का यूज, सेम मटेरियल के बीच में लगने वाला, एक आपका होता है एडहेसिव। एडहेसिव मतलब होता है आपका जो डिफरेंट मटेरियल्स हैं उनके बीच जो आपका अट्रैक्शन फोर्स लग रहा है, जो बल लग रहा है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम एडहेसिव बोलेंगे, आसंजक बोलेंगे। बट Surface Tension का जो आपका कॉज है वो आपका क्या है, वो आपका कोहेसिव मॉलिक्यूलर फोर्स है, यानी ससंजक आणविक बल है। ठीक है स्टूडेंट, तो यहाँ पे हमने 15 क्वेश्चन इसके कर लिए।
अब हम जब नेक्स्ट टाइम पे एक नया टॉपिक हम पढ़ेंगे, आप इसको रिवाइज़ कीजिए और जितने आप एमसीक्यू ट्राई कर सकें उतने एमसीक्यू आपको ट्राई करने चाहिए। चलिए स्टूडेंट, हम मिलते हैं फिर आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय भारत, जय Uttarakhand.